जब किसी इंसान की अपनी इच्छाएँ पूरी नहीं होती हैं तो वह फिर उल्टे सीधे कार्य करने लगता है। आज की घटना में कुछ ऐसा ही हुआ है। एक मॉडल ने ऐसे उल्टे सीधे तरीके से एक औरत की जान ले ली। लोगों ने भी दांतों तले उंगलियाँ दबा ली जब इस घटना को सुना। यहाँ पर एक मॉडल, जो मशहूर मॉडल होती है, उसको एक टीचर का करवा चौथ पसंद नहीं आया था और फिर उसके बाद एक शूट आउट हुआ सड़क पर और यहाँ पर सड़क हादसे की कहानी को गढ़ा गया। तीन गोलियाँ उस औरत के ऊपर चलाई गई। आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर, पूरी सच्चाई जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूँ सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना Delhi ke bavana ilake की है। Delhi ke bavana ilake में मंजीत नाम का एक व्यक्ति रहा करता है, जो कि प्रॉपर्टी डीलर है और पैसे वाला है। उसके पास बहुत सारे पैसे हैं, अमीर आदमी है। यहाँ पर उसकी पत्नी का नाम होता है सुनीता, जो कि टीचर है सरकारी स्कूल में, और उनका एक बेटा है जिसका नाम ईसू है, एक बेटी है जिसका नाम नीसू है। बेटी चौदह साल की, बेटा ग्यारह साल का। उनतीस अक्टूबर 2018 की यह घटना है। दोस्तों, अब क्या है, पति पत्नी आराम से रह रहे होते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। और शनिवार को करवा चौथ पड़ता है तो करवा चौथ मनाते हैं यहाँ पर दोनों पति पत्नी। और सोमवार को जो पत्नी होती है सुनीता, उसको ड्यूटी पर स्कूल जाना था और स्कूल जाने के लिए सोनीपत निकलना होता है, क्योंकि बवाना के पास सोनीपत नज़दीक ही पड़ता है, स्कूटी से जा सकते हैं, टच में है। उसी स्कूल में उसको पढ़ाने के लिए जाना था, जो कि गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल पड़ता था सोनीपत के अंदर। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, मंडे का दिन आता है, सुबह सात बजे का टाइम था। उसकी पत्नी सुनीता वह स्कूटी लेकर के स्कूल जाने के लिए घर से निकल जाती है। जब वह घर से निकल जाती है तो कुछ देर के बाद जो यह लड़का होता है मंजीत, इसके फ़ोन पर एक फ़ोन आता है किसी अनजान व्यक्ति का, और वह फ़ोन उसकी पत्नी के फ़ोन से आया था। तो वह पूछता है कि क्या बात है, तो यहाँ पर अनजान व्यक्ति कहता है कि तुम्हारी पत्नी की स्कूटी का एक्सीडेंट हो गया, तुम यहाँ पर जल्दी आ जाओ। तो दोस्तों यहाँ पर मंजीत वहाँ पर पहुँचता है और वहाँ पर लोग उस लड़की को यानी कि उसकी स्कूटी को साइड में करते हैं और सुनीता को उठा करके जब एम्बुलेंस में डाल रहे थे तो पता लगता है कि एक्सीडेंट नहीं हुआ है, इसको तो किसी ने तीन गोलियाँ मारी हैं। अब यहाँ पे घायल सुनीता को एम्बुलेंस में डालकर हॉस्पिटल पहुँचा दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर उसकी मौत हो जाती है और यह गोली मारने का मामला था, तो यहाँ पर पुलिस केस भी बनता है। अब पुलिस आती है, पुलिस मामले की छानबीन करती है, इधर उधर पता लगाती है कि आखिर किसने इसको तीन गोलियां मारी स्कूटी पर चलते हुए। तो पुलिस आस पड़ोस के लोगों से भी पूछती है जो उनका घर था, तो यहाँ पर पुलिस को पता चलता है कि इन दोनों के बीच में काफ़ी झगड़ा हुआ करता था और कल रात भी इनके बीच में झगड़ा हुआ था। अब दोस्तों यहाँ पर पुलिस कॉल डिटेल चेक करती है उस पति की यानी कि मंजीत की, और सीडीआर लोकेशन निकालती है तो उस टाइम वह घर पर भी नहीं था, वह कोई प्लानिंग कर रहा होगा इसलिए वह बाहर था।
तो यहाँ पर क्या होता है, उसकी कॉल डिटेल से पता चलता है कि जो मंजीत है उसके संपर्क में एक एंजल गुप्ता जो कि मॉडल है वह है और वह लगातार उसके संपर्क में है, घंटों घंटों तक उससे बातें किया करता है। जो एंजल गुप्ता होती है जो कि मॉडल है, उसके पिता की बचपन में ही मौत हो चुकी थी और उसके पिता के दोस्त जिसका नाम होता है राजीव गुप्ता, उसने उस लड़की को पाला था और उसकी माँ को सहारा दिया था, यानी कि अब वह उसका मुंह बोला पिता बन चुका था। एंजल गुप्ता मॉडल थी और वह मॉडलिंग के साथ साथ वह एक्ट्रेस भी बनना चाहती थी, यानी कि वह हीरोइन बनना चाहती थी। तो यहाँ पर क्या होता है, माँ और उसके मुंह बोले बाप राजीव गुप्ता ने उसको मुंबई जाने की सलाह दी, वहाँ जाओ और वहाँ पर तुम्हें कामयाबी ज़रूर मिलेगी। तो अब एंजल गुप्ता मुंबई चली जाती है और वहाँ पर वह एक आइटम सॉन्ग भी किया था उसने शक्ति कपूर के साथ। और फिर दोस्तों अब वह पार्टियों में अक्सर दिखाई देने लगती है, क्योंकि उसको लगता है कि कहीं धारावाहिक में काम मिल जाए या फिर किसी डायरेक्टर की नज़र उस पर पड़ जाए, तो वह बड़े-बड़े लोगों की पार्टियों में जाने लगती है और वहाँ पर लोगों के साथ मेलजोल बढ़ाने लगती है। इसी तरह से गुरुग्राम के अंदर भी एक ऐसी ही पार्टी होती है, उस पार्टी के अंदर भी एंजल गुप्ता आती है और वहाँ पर मंजीत भी पहुँच जाता है, क्योंकि अमीर खानदान से बिलोंग करता था। तो मंजीत और एंजल गुप्ता की मुलाकात हो जाती है, दोनों एक दूसरे को पसंद कर लेते हैं और दोनों एक दूसरे के नंबर इधर उधर ले लेते हैं। अब ये दोनों घंटे घंटे तक बातें करने लगते हैं, दोनों को गहरा प्यार हो जाता है, मिलने भी लगते हैं चुपके चुपके। और अब यहाँ पर जो लड़की होती है एंजल गुप्ता, वह मंजीत से कहती है कि मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ, लेकिन मंजीत कहता है कि मैं तो पहले से ही शादीशुदा हूँ, मेरे दो बच्चे हैं। लेकिन एंजल यहाँ पर मानती नहीं है, वह तो उससे शादी ही करना चाहती थी। अब यहाँ पर जब भी वह मिलता मंजीत उससे, तो बार बार उसके ऊपर शादी का दबाव डालती। अब दोस्तों यहाँ पर मंजीत कहता है कि ठीक है, मैं टाइम आने पर बताऊंगा क्या किया जा सकता है। अब अक्टूबर 2018 में करवा चौथ भी थी, तो एंजल गुप्ता करवा चौथ का व्रत रखती है। मंजीत के लिए अभी शादी नहीं हुई थी और वह कह रही होती है कि मैं तुम्हारे साथ करवा चौथ मनाऊंगी। लेकिन जो मंजीत होता है वह कहता है कि मेरी पत्नी घर पर उसी दिन से जब से शादी हुई है करवा चौथ मेरे साथ मनाती है, अगर मैं तुम्हारे पास रुक जाऊंगा तो बवाल मच जाएगा। ऐसा करते हैं, कोई प्लानिंग करते हैं और मैं तुम्हें वादा देता हूं कि अगली करवा चौथ पर मेरी पत्नी तुम्हारे बीच में नहीं आएगी। अब यहाँ से दोस्तों वह उसे वादा दे करके एंजल गुप्ता के घर से निकल जाता है और अपने घर पहुंच जाता है, अपनी पत्नी के साथ करवा चौथ का व्रत खोलता है। रात हो जाती है, सो जाते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जो एंजल गुप्ता होती है वह और मंजीत गुप्त जो होता है वह, और जो एंजल गुप्ता का जो मुंह बोला बाप होता है राजीव गुप्ता, वह अपने बाप से कहती है कि मैं तो मंजीत से शादी करना चाहती हूँ। लेकिन उसका पिता राजीव गुप्ता कहता है कि इसने तो अभी शादी की हुई है, तुम इसके साथ शादी कैसे करोगी। और फिर लड़की की जिद को मान लेता है और कहता है शादी करने के लिए बहुत पापड़ बेलने पड़ेंगे। तो यहाँ पर ये तीनों इकट्ठे होते हैं, एंजल गुप्ता, उसका पिता राजीव गुप्ता और मंजीत, ये सारे के लोग इकट्ठे होते हैं और प्लानिंग करते हैं।
मंडे के दिन क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर सुपारी देकर आते हैं। ये जाते हैं सुपारी देने के लिए bavana और चार लोगों को सुपारी दे दी जाती है। अब यहाँ पर सुपारी दे दी जाती है और बताया जाता है कि हम बताएंगे कौन है, किस पर गोली चलानी है। तो दोस्तों यहाँ पर सुपारी के बाद अब घर से जब सुबह करीब सात बजे उसकी पत्नी निकलती है तो यहाँ पर वह उसके पीछे पीछे हो लेता है और जैसे ही वह लोग इकट्ठे मिलते हैं तो इशारा कर देता है और उनको गोली मारने के लिए कह देता है। वह लोग उसमें तीन गोली मारते हैं सुनीता के ऊपर और मार करके वहाँ से फरार हो जाते हैं। इधर यह पति सीधा अपने घर पहुँचता है और वहाँ पर इसके पास फ़ोन आता है तो ये वापस से आता है दुनिया को दिखाने के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों पुलिस मंजीत को, एंजल गुप्ता को और पिता राजीव गुप्ता को और चार सुपारी किलर को, इन सभी लोगों को पुलिस गिरफ्तार करती है और इनके ऊपर सख्त धाराओं में मुकदमा दर्ज किया जाता है। तो इस तरह से एक वासना और हवस के चक्कर में एक औरत की जान चली जाती है, जो कि निर्दोष औरत थी, अपने घर परिवार को चला रही थी, अपने बच्चों को पाल रही थी। ऐसे ऐसे कुछ लोग होते हैं जिनको इसमें कुछ भी दिखाई नहीं देता है, अंधे हो जाते हैं। तो जैसे कि एंजल गुप्ता और वह मंजीत नाम का व्यक्ति जिसने अपनी पत्नी को धोखा दिया और एंजल गुप्ता ने भी उसकी पत्नी को मरवा डाला। तो ऐसे ऐसे लोग भी इस देश और दुनिया के अंदर होते हैं। तो विश्वास करें तो किस पर करें आज के ज़माने में। तो दोस्तों यहाँ पर सावधान रहें, सुरक्षित रहें। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक जय हिंद, जय भारत।